नमस्कार दोस्तों मैं मोहन बर्बा आज मैं MCQ टेट्स सीरीज का दूसरा वीडियो लेकर आया हूँ इसमें आज 504 का ब्लोग 2 का इकाई 8 के केवल MCQ हैं ये जितने भी MCQ आपका बनाया गया है आपका NIUS, DLED में जो अस्टेडी मेटरियल डाला गया है उसी के अधार पर बनाया है क्योंकि कोई दोस्त ने मेरे प्रसनल नमबर पर कमेंट किया कि सर पहले आप जो अस्टेडी मेटरियल दिया गया है केवल उसी पर बनाये उसके बाद में आप जो NCRT बुक्स हैं उसके अधार पर बनाये गा इसलिए मैंने सोचा कि जितना संभव होता है पहले आपका जो अस्टेडी मेटरियल दिया गया है वेव साइट में उस पर बनाने का कोशिस कर रहा हूँ तो आज का शुरू करते हैं आज का MCQ टेस्ट सीरिज दोस्तों परतेग दिन की भाति आज भी आज का प्रस्ण होगा और आप सभी जान रहे हैं कि यह लगातार आपके एकजाम तक परतेग दिन आज का प्रस्ण दिया जाएगा और इसमें जो विन्नर होंगे उसे मेरे तरब से पुरुतसाहित करने के लिए एक स्मार्टफ़ॉन गिप्ट में दिया जाएगा तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में आप आज के प्रस्ण का उत्तर जितना जल देंगे उतने ही आपके चांसेज बढ़ती जाएगी तो आज का प्रस्ण है इन में से कौन एक गौन आकड़े का उधारन नहीं है मैं इसके पहले एक वीडियो बनाया था गौन आकड़े और प्राथमे आकड़े के बारे में उसमें आप लोगों ने देखा होगा कि गौन आकड़े किसे कहते हैं और प्रार्थ में आकड़े किसे कहते हैं आप उसके अधार पर इसको देखिए आपका अंसर क्या है और मैं अब आपका अंसर बताने जा रहा हूं इसमें कहता है गौन आकड़े का उधारन नहीं है जनगन्ना आपका गौन आकड़ा है जनरल आपका जर्णल आपका गोन आकड़ा है अभिलेख भी गोन आकड़ा है लेकिन किसी ब्यक्ति कि ये गोन आकड़ा नहीं है ये प्रात्मी आकड़ा है गोन आकड़ा को फिर से मैं दोरा देता हूं कि वैसे आकड़ा जो स्वय संग्रह नहीं करता है दूसरे के द्वारा संग् करवाये जाता है जैसे जन्गनना क्या एक आदमी करता है नहीं कितने अजेर्सीज मिल करके जन्गनना को पूरा करता है तो यह गो राकड़े हो गया है लेकिन राम की मासी खर्च का जो विवर्णी रखा है केवल बंद केवल राम ने रखा है कोई दूसरा उसका नहीं रख सकता है इसलिए ये आपका प्रात्मिक आख़ा होगा एक प्रस्ण है मिलान चिन की बारमबारता होगी ये एक मिलान चिन है इसकी बारमबारता क्या होगी आप इसका उत्तर देखें मैं अब बताता हूँ ये पांच है एक, दो, तीन, चार और ऐसे दिया जाता है ये पांच बारंबारता है और इधर दो है पांच और दो, साथ ये आपका उत्तर होगा पर्थम पांच समसंक्यां का माइध्य होगा पर्थम पांच समसंक्यां का माइध्य क्या होगा यहाँ पर पूछ रहा है आप इसे निकाले मैं इस पर बात करता हूँ अब पहले पर्थम पांच समसंक्यां पर्थम पांच समसंक्यां होगा दो से या स्टार्ट करना है चुकि पर्थम में यहीं सब संख्या आता है 2, 4, 6, 8, 10 माइध निकालने के लिए सभी को जोड़ देते हैं और ये 5 है तो 5 से भागा देते हैं 2, 4, 6, 6, 12, 28, 10, 30 ये आपका उत्तर हुआ Next है किसी बल्ले बाज द्वारा विभिन मैच में बनाएगे रन हैं ये किसी बल्ले बाज ने रनों को बनाया है और इसका माइध्यक रन हमको निकालने का रहा है तो माइध्यक कैसे निकलेगा माइध कैसे निकलेगा बहुलक कैसे निकलेगा इसके लिए मैं कल आपका लगभग तीन बजे, एक video अपलोड होगा, तीन बजे फहले ही हो जाएगा, इस video में मैं माद्यक और बहुलक कैसे निकाला जाएगा, इसके बारे में मैं detail से बात करूँगा, तो यह माध्यक निकालना है माध्यक निकालने के लिए क्या करना है आप अपना अंसर पहले देख लिजिए अब फिर मैं बता रहा हूँ इसको आरोही करम या आरोही करम में लिखा जाता है मैंने इसे आरोही करम में लिख दिया देखिए अब यहां पर हम देखतें एक दो तीन चार पांग छे साथ आठ नौ दस एक दो तीन चार पांग छो साथ आठ नौ दस कई मिश्टेक हुआ पंचान देखें यहां अठारा चुटा हुआ था अठारा तो दो एक दो तीन चार पांग छे साथ आठ नौ दस एकारा है माध्यक में हम लोग क्या करते हैं जदि यह आकड़ा इसको ऐसे लिख करके और जो सबसे बीचो बीच में आएगा एक आरह है तो पांच इधर छोड़ देंगे हम और पांच आप इधर छोड़ दीजिए तो यह आपका उत्तर होगा माध्यक का माध्यक निकालने के लिए सबसे पहले आप इसको आरोही करम में सजा दीजिए और आधा इधर छोड़ देना आधा इधर छोड़ देना है जो भीच में बचा वो आपका उत्तर होगा ज़री सम संख्या आएगा तो उसका निकालने के लिए भीच का दो लेते हैं माल ये ये दस रहता ये नहीं रहता ति दोनों को जोड़ करके दो से भागा दिते हैं ये जब सम रहता तो आगे चलते हैं इसके बारे मैं मैं कल बहुत अच्छा से एक वीडियो बना रहा हूँ आप लोग देखने के लिए नहीं भूलेंगे निश्चित रूप से 3-3 बज़े तक अपलोड हो जाएगा एकला प्रस्ण है वर्गी क्रित बारम बारता बंटन का माध्यक ग्यात करने के लिए आवसेक है माध्यक दो तरह से हम निकालते हैं एक वर्गी क्रित बारम बारता से और दूसरा होता या वर्गी क्रित या वर्गी क्रित जो अभी हम लोगों ने देखा वो आ वर्गी क्रित था जदी वर्गी क्रित रहेगा अर्थात वर्ग अंत्राल वर्ग अंत्राल दिया हुआ रहेगा जब उसका हम लोग निकालेंगे तो इसमें क्या चीज की जोरुवत पड़ेगा आप अपना उत्तर देखिए जब माध्यक निकालेंगे वर्गी कृत बारम बारता में तो संचई बारम बारता की आफसक्ता होती है इसके पहले भी हमेंने माध्यक निकाला था लेकिन वहाँ पर संचई बारम बारता की आफसक्ता नहीं हुआ क्यों की वह था या वर्गी कृत बारम बारता इसलिए चठा प्रस्ण है कैंद्रिये परवर्ती का मापक है ये कौन सा कैंद्रिये परवर्ती है कैंद्रिये परवर्ती ये तीनो है इसलिए इसका उत्तर ये तीनों होगा वह यंक या स्कोर जो बंटन में सबसे अधिक बार आता है उसे कहते हैं उसे माध कहेंगे, माध्य कहेंगे, बहुलक कहेंगे देखे इसका उत्तर आप अपना देखिए मैं समझाने के लिए यहाँ पर एक उधारन दिया हूँ कि एक बल्ले बाज के द्वारा बनाय गया एरन है इसमें इसका हमको माध्यक निकालना है तो कैसे निकालेंगे इसमें होता क्या है जो सबसे अधिक बार आया है उसका हम यह बहुलक होता है जो सबसे अधिक बार आया है उससे जो निकलता है वो बहुलक निकलता है तो यहाँ पर देखिए तीन, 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 तीन सबसे सरवाधिक बार आया है इसलिए यह बहुलक इसका तीन हुआ फिर से इसको समझें, वह यंक जो बंटन में सबसे अधीक बार आता है, उसे कहते हैं, जो बंटन में सबसे अधीक बार आएगा, उसे हम बहुलग कहेंगे 2, 5, 6, 1 प्रसन का परिसर, आप अपना देखिए कैसे परिसर होता है, कितना होगा, अब मैं बना रहा हूँ, परिसर सबसे बड़ा, इसमें जो सबसे बड़ा रहेगा, उसको खोज के लिखे दिजिए, 12 है, और घटा दिजिए सबसे छोटा में, 2 है, 10 हुआ, यहाँ पर भी परिसर निकालना है, इसमें सबसे बड़ा कौन है, 9, घटाना है, सबसे छोटा इसमें कौन है, 0 या मैनस 2, तो मैनस 2 सबसे छोटा होगा, मैनस 2, यह घटाव है, इसलिए घटाव का चिन दिए, और यह प्रसन का मैनस 2 था, इसलिए मैनस 2, जब माइनस और माइनस गुना होता है तो पलस हो जाता है एक गारा इसका परिशर एक आरा हुआ प्रात्मी आकड़े कौन संग्रह करता है सनस्था करवाती है स्वय अमसंधान करता करता है सरकार करवाती है या कोई नहीं करता है तो प्रात्मे आकडे स्वाय अमसंधान करता संग्रह करता है दोस्तों आज का एक प्रस्ण है इस प्रस्ण का उत्तर आप कमेंट बॉक्स में दें और जो मेरा एक MCQ टेस्ट सीरी चल रहा है इसके विन्नर बनने के लिए आप अपना दाविधारी पेश करें दोस्तों प्रस्ण मैं एक बार पढ़ देता हूँ किसी विद्याले में 10 इचकों की आईउ 37, 34, 52, 45, 41, 37, 44, 36 तथा पश्पन है उनकी माध्यक आईउ क्या होगी यह आपको निकालना है और इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में सबसे पहले देना है तो कल मैं फिर से मैं बता दूँ माध्य, माध्यक और बहुलक से समंधित एक विडियो अपलोड करूँगा जिससे आप माध्य, माध्यक, बहुलक चुटकियों में हल कर सकते हैं बहुत ही अच्छे ढंक से समझाने का प्रयास करूँगा तो धन्वाज दोस्तों आप मेरे साथ बने रहें विडियो को कमेंट करने के साथ साथ लाइक भी करें आप सभी मैं एक लाइ विडियो में देखा कि कमेंट ज्यादा हो जाता है लेकिल लाइक कम हो रहा है किसी लाइक करें धन्वाज दोस्तों जैन जे भारत